Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, आज की इस स्पेशल क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों। जैसा कि आप सभी को पता है कि bihar librarian की जो वैकेंसी है उसके लिए हम सभी लोग प्रयास कर रहे हैं और उम्मीद है कि जल्द आपको bihar librarian की वैकेंसी देखने को मिलेगी। लेकिन इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही कहना चाहता हूं कि अगर आपने सपना देखा, देखा है librarian बनने का, तो आप अभी से तैयारी में जुट जाइए, क्योंकि बाद में आपको इतना समय नहीं मिलता है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Library Science एक टेक्निकल सब्जेक्ट है, उसको जितना ज़्यादा आप रिवीजन करोगे उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा दोस्तों। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं आज की जो क्लास है स्पेशली bihar librarian वालों के लिए। जैसा कि आप सभी को पता है कि बहुत सारे विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर हमें Library Science की बेसिक से पढ़ाई है, तो मैंने कहा चलो आज हम जो है Library Science का बेसिक शुरू करते हैं कि आखिरकार Library Science कहाँ से शुरू होती है, Library Science के अंदर क्या-क्या चीज़ें शुरू में हुई थी, उसके बारे में तमाम जो है, जो है उसके बारे में कोशिश करते हैं दोस्तों। ठीक है ना भाई। इधर दिल जी विवेक कुमार जी कह रहे हैं सर आप गॉड हो, Library Science के स्टूडेंट के लिए इतना मेहनत कोई नहीं करेगा। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। लेकिन मैं फिर से आपको ये कह रहा हूँ कि आप कंटिन्यूटी जरूर रखें, अपने सब्जेक्ट को पढ़ते रहिए दोस्तों, और कुछ नहीं करना है, बस धीरे धीरे अपने आप आपको Library Science समझ में आ जाएगी। ठीक है, तो आज हम Library Science की कुछ बेसिक बातें जो हैं मैं आपको बताने जा रहा हूं, ताकि आपको पता चलेगा कि इसको कैसे तैयार करें दोस्तों। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो विद्यार्थी जिन्होंने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है। ये भारत का सबसे बड़ा लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस का टेलीग्राम चैनल है और आज की जो पीडीएफ भी हम कोशिश करेंगे कि इसमें टेलीग्राम में डाल देंगे दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर, अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। ये मेरे पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है और पर्सनल जो है नंबर है, इस पे कभी भी बात हो सकती है दोस्तों। अगर मुझसे बात करना चाहते हो, कुछ आपको सजेशन चाहिए, कुछ सलाह चाहिए, कुछ सुझाव चाहिए, तो आप मुझे इस नंबर पे बात करके जो भी आपके मन में जो सवाल है उस सवाल पर हम जो है बात कीजिए दोस्तों। और जो विद्यार्थी ये कह रहे हैं कि जिन्होंने ऐप डाउनलोड नहीं किया वो ऐप डाउनलोड कीजिए।
और ऐप के अंदर जाकर जो है फ्री कंटेंट जरूर देखिए ताकि आपको पता चले कि वास्तव में जो है सिलेबस को कैसे पढ़ाया जाता है दोस्तों। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ठीक है ना सर, आपसे रिक्वेस्ट है कि डेली क्लास लीजिएगा, अदर चैनल पर डेली क्लास आ रही है bihar librarian के लिए। बिल्कुल मैं डेली क्लास लूँगा, आपको यही टाइम रखूँगा और आपको बिल्कुल बहुत सारी बेसिक चीज़ें बताऊंगा मैं आपको। देखिए मैं इस क्लास के माध्यम से माध्यम से आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं दोस्तों कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है LIBRARY SCIENCE में, पता है आपको? जब मैंने पहली बार LIBRARY SCIENCE पढ़ना शुरू किया था तो सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि जिस दिन स्टूडेंट्स को ये पता चल जाएगा कि LIBRARY SCIENCE को कैसे पढ़ा जाता है, क्योंकि आप में से 90% विद्यार्थी वो हैं जिन्होंने, जिनके पास जो बीएलएस डिग्री है, डिप्लोमा डिग्री है, वो डिस्टेंस एजुकेशन से है। ठीक है ना, चाहे आपने प्राइवेट यूनिवर्सिटी से किया हो, चाहे आपने इग्नू से किया हो, चाहे आपने वीओएमयू से किया हुआ हो, आप में से 90% विद्यार्थी वो हैं जिन्होंने जो है अपना LIBRARY SCIENCE का डिप्लोमा या बीलिप डिप्लोमा है वो डिस्टेंस एजुकेशन यूनिवर्सिटी से किया हुआ है। इसलिए आपको शुरू शुरू में बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। और मैं इस क्लास के माध्यम से आपको ये एहसास दिलाना चाहता हूँ, ये सिखाना चाहता हूँ, ये पढ़ाना चाहता हूँ कि वास्तव में LIBRARY SCIENCE को कैसे पढ़ा जाए। अगर जब तक आपका एक एक टॉपिक क्लियर नहीं होगा तब तक LIBRARY SCIENCE आपको थोड़ा समझने में जो है प्रॉब्लम होगी दोस्तों। Thank you very much Arjesh ji Yadav ji, good evening sir. एक बार आप सभी इस क्लास को लाइक कर दीजिए ताकि आज की हम LIBRARY SCIENCE को जीरो से शुरुआत करें, ताकि हम आज की क्लास जीरो से शुरू करें, ताकि आपको LIBRARY SCIENCE का हीरो बनाने की कोशिश करेंगे, आपको पता चलेगा कि LIBRARY SCIENCE को कैसे पढ़ा जाए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं दोस्तों। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं LIBRARY SCIENCE के बारे में। ठीक है, पहली चीज तो आपके सवाल यही आएगा कि जो लाइब्रेरी होती है वो है क्या दोस्तों। ठीक है ना दोस्तों, ठीक है ना, कि व्हाट इज लाइब्रेरी, पहला सवाल तो यही बनेगा दोस्तों। तो लाइब्रेरी क्या है दोस्तों कि लाइब्रेरी इज ए कलेक्शन, ठीक है ना भाई, library is a collection of books. Library जो है क्या होता है, किताबों का संग्रह होता है, ठीक है ना। दूसरा मैनोस्क्रिप्ट, मैनोस्क्रिप्ट का मतलब क्या होता है, पांडुलिपियां, पांडुलिपियां, ठीक है ना। तीसरा कलेक्शन किसका होता है, जनरल्स, जनरल्स का मतलब होता है, पत्रिकाएं। And other source of information, and other source of information, ठीक है दोस्तों, other source of information. So सीधी से सिंपल सी परिभाषा है कि पुस्तकालय, पुस्तकालय एक पुस्तकों का, ठीक है ना, पुस्तकों का, पांडुलिपियों का, ठीक है ना भाई। मैन्युस्क्रिप्ट का मतलब क्या होता है? पांडुलिपियां। क्या होता है दोस्तों? पांडुलिपियां होता है मैन्युस्क्रिप्ट का मतलब पांडुलिपियां। उसके बाद जर्नल्स का मतलब क्या होता है? पत्रिकाओं, ठीक है ना, और, और सूचना के अन्य स्रोतों का, और सूचना के अन्य स्रोतों का, अन्य स्रोतों, अन्य स्रोतों, अन्य स्रोतों का, अन्य स्रोतों का संग्रह है। क्या है दोस्तों? संग्रह है। ये कई बार पूछा जाता है कि बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं कि सर लाइब्रेरी क्या है, तो लाइब्रेरी सबसे सिंपल भाषा में अगर हम कहते हैं तो सिंपल भाषा में library is a collection of books. Library जो है सर किताबों का संग्रह होता है। क्या होता है? संग्रह होता है। उसके अलावा लाइब्रेरी में मैन्युस्क्रिप्ट होता है, जैसे सरस्वती महल जो लाइब्रेरी है सबसे पुरानी तंजोर है, वहां पर जो पुराने जो ग्रंथ हैं, ठीक है ना, वो भी पढ़े होते हैं, मैन्युस्क्रिप्ट भी होती है, पांडुलिपियां होती है। और लाइब्रेरी के अंदर क्या होता है? Library is a collection of magazines या जर्नल। लाइब्रेरी के अंदर हमेशा हर मंथ जो है जर्नल्स पत्रिकाएं भी आती है दोस्तों, ठीक है ना। और उसके बाद जो है लाइब्रेरी क्या है? अदर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, उसमें मैगजीन भी आते हैं, न्यूज़पेपर भी आते हैं, और भी बहुत सारी चीजें जो है लाइब्रेरी के अंदर आती हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो कहने का मतलब यह है कि लाइब्रेरी की अगर हम परिभाषा देखते हैं तो लाइब्रेरी जो है किताबों का, पांडुलिपियों का, पत्रिकाओं और सूचना के अन्य स्रोतों का क्या है दोस्तों? संग्रह होता है दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो ये लाइब्रेरी वर्ड है, ठीक है ना, the word library, ठीक है ना, तो लाइब्रेरी वर्ड है कौन सी भाषा से बना है? जल्दी से आंसर दीजिए मुझे, अगर आपको आता है तो जल्दी से बताइए आप कि लाइब्रेरी जो वर्ड है ये कौन सी भाषा से लिया गया है और कौन से शब्द से लिया गया है दोस्तों, ठीक है ना। सर इसमें अदर स्टेट को नो एंट्री है क्या? देखिए अदर स्टेट को एंट्री है, इन्होंने टीचिंग स्टाफ में तो अदर स्टेट वालों को अलाउ किया है। तो अब देखो आगे क्या होता है, एक बार नोटिफिकेशन आने दीजिए, उसके बाद ही हम फाइनल बता पाएंगे। देखिए इधर, तो the word library, जो ये लाइब्रेरी वर्ड है ये कौन सी भाषा से लिया गया है दोस्तों? तो आपको ध्यान रखना है लैंग्वेज जो है ये ध्यान रखना, लाइब्रेरी जो वर्ड है वो लिया गया है आपके लेटिन भाषा से। कौन सी भाषा से शब्द लिया गया था दोस्तों? लेटिन भाषा से लिया गया था। और लेटिन भाषा का कौन सा शब्द है दोस्तों? लाइबर। इसको क्या पढ़ा जाता है दोस्तों? लाइबर पढ़ा जाता है। क्या पढ़ा जाता है? लाइबर पढ़ा जाता है। ये पहला सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। तो अगर वहां पर सवाल पूछा जाता है कि लाइब्रेरी वर्ड लेटिन भाषा के कौन से शब्द से बना है? लाइबर से बना है। अगर इस सवाल को ऐसा पूछा जाता है कि लाइब्रेरी जो शब्द है, क्या शब्द है दोस्तों? लाइब्रेरी शब्द है। अगर मान लीजिए अगर वो फ्रेंच भाषा से लिया गया है, ठीक है ना, कौन सी भाषा से दोस्तों? फ्रेंच लैंग्वेज, फ्रेंच भाषा से लिया गया है, तो वो फ्रेंच भाषा के कौन से शब्द से बना है दोस्तों? वो बना है लिब्रा। कौन सा शब्द है दोस्तों? लिब्रा, ध्यान रखना। कौन सा शब्द है? लिब्रा हो जाएगा, ध्यान रखना। तो कहने का मतलब राजे राजकिशोर जी कह रहे हैं जर्मन में लिब्रा, जर्मन में लिब्रा नहीं है, ये फ्रेंच भाषा का जो शब्द है, ध्यान रखना। तो इसलिए इस सवाल में बहुत सारे विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूज होने की बिल्कुल की आवश्यकता नहीं है, सीधा सा सवाल है वहां पर। तो सवाल अगर वहां आ जाए कि लाइब्रेरी जो शब्द है अगर वो लैटिन भाषा से लिया गया है दोस्तों, ठीक है ना दोस्तों, लैटिन भाषा से लिया गया है तो लैटिन भाषा के कौन से शब्द है दोस्तों? लाइबर शब्द है। कौन सा है शब्द? लाइबर शब्द है। लेकिन अगर यही शब्द लाइब्रेरी जो वर्ड है फ्रेंच भाषा से लिया गया है तो फ्रेंच भाषा का कौन सा वर्ड होगा? लिब्रा। कौन सा होगा दोस्तों? लिब्रा। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए आपको किसी प्रकार का कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। वहां पर अगर लैटिन भाषा कह दे तो हमेशा आपका ऑप्शन होगा लाइबर। क्या होगा दोस्तों? लाइबर होगा। लेकिन अगर वहां पर फ्रेंच लैंग्वेज कह दे तो फ्रेंच लैंग्वेज कह दे तो वहां पर क्या होगा दोस्तों? लिब्रा होगा। क्या होगा दोस्तों? लिब्रा होगा। ये चीज आपको ध्यान रखना है। सर आपके नंबर हैं, डेली कॉल करती हूँ, हमेशा बिजी बताता है, कुछ जरूरी बात करनी है। पुष्पा मिश्रा जी, तो पुष्पा मिश्रा जी आज इस क्लास के बाद जरूर कॉल करना, मैं आपसे बात कर लूंगा। ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, एक बार आप सभी लोग इस क्लास को लाइक कर दीजिए ताकि हम आगे और एनर्जी के साथ बढ़े। ये चीज आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो ये लाइब्रेरी वाला जो टर्म है, ठीक है ना, टर्म, ठीक है ना, पुस्तकालय विज्ञान का जो ये टर्म है या Library Science जो ये शब्द है, ठीक है ना, वाज फर्स्ट यूज्ड, ठीक है ना, पहली बार जो यूज किसके द्वारा किया गया था, ठीक है ना, भारत के अंदर जो Library Science है, भारत के अंदर की बात कर रहा हूं मैं दोस्तों। वैभव, वैभव जी कह रहे सर आपके समझाने का तरीका बहुत ही सरल है, बहुत अच्छे तरीके से समझाया, बहुत बढ़िया कोर्स है आपका, thank you very much. थोड़ा आज बेसिक चीजें बात करते हैं। बिल्कुल सर अभी कॉल करूंगी, बिल्कुल पुष्पा जी इसके बाद आप जरूर कॉल करना। देखिए सबसे पहले वर्ड है कि भाई भारत के अंदर जो पुस्तकालय विज्ञान है, ठीक है ना भाई, तो पुस्तकालय विज्ञान जो शब्द है इसका पहली बार जो प्रयोग किसके द्वारा किया गया था दोस्तों, तो ध्यान रखना है इसका जो ये टर्म है Library Science, ये पहली बार जो प्रयोग है वो किया गया था किसके द्वारा दोस्तों, डॉक्टर एस आर रंगानाथन के द्वारा। ठीक है ना, इस सवाल में बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कई बार मेलविन डीवी भी करके आ जाता है। ठीक है ना भाई, रजनीश कुमार जी कहता है कि सर बिल्कुल इस क्लास के बाद आप जरूर कॉल करना, मैं आपसे बात करूंगा। ठीक है, तो कई बार इस सवाल को लेकर बहुत ज्यादा विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं दोस्तों।
कि जो दो टर्म Library Science है ये किसके द्वारा शुरू किया गया था, पहली बार यूज किया गया था। तो ध्यान रखना ये डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा यूज किया गया था। तो आपको पता है कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन है जिसे भारत में क्या कहा जाता है दोस्तों, ये सबको पता है। He is called father of library science. Doctor S R Ranganathan को क्या कहा जाता है भारत में? फादर ऑफ Library Science, जिसे हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय विज्ञान का जनक। पुस्तकालय विज्ञान का जनक, ध्यान रखना, ये कई बार पूछा जाता है, ध्यान रखना। पुस्तकालय विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? जो है डॉक्टर एस आर रंगनाथन को पुस्तकालय विज्ञान का जनक कहा जाता है दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान रखना। और दूसरी बात यह ध्यान रखना कि जो पुस्तकालय विज्ञान का जनक कहा जाता है, जो ये उपाधि है, ये उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? जल्दी से आंसर दीजिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है। सबको पता है, everybody knows that doctor S R Ranganathan is called the father of library science in India, but tell me, लेकिन मुझे बताइए कि भाई डॉक्टर एस आर रंगनाथन को पुस्तकालय विज्ञान की जनक की जो उपाधि है, ये उपाधि किसके द्वारा दी गई थी, ये चीज बताइए जल्दी से मुझे, ठीक है दोस्तों। बिल्कुल आपके बहुत सारे सवाल हैं, मैं इन सवालों को थोड़ा बाद में जवाब दूँगा, ठीक है ना। लेकिन जो मैं सवाल पूछ रहा हूँ ये बताइए कि जो डॉक्टर एस आर रंगनाथन को पुस्तकालय विज्ञान का जनक किसने कहा था? सर मुझे आपसे बात करनी है Library Science के कोर्स को लेकर। बिल्कुल, जिसको भी बात करनी है इस क्लास के बाद मुझे कॉल कर देना, मैं सबसे बात करूँगा, टेंशन मत लीजिए आप, ठीक है दोस्तों। जल्दी से बताइए आप। जी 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 रजनीश कुमार जी, बिल्कुल आपको जरूर बात करूँगा, बिल्कुल। रोबिन प्रसागर जी ने, और रोबिन जी ने सबसे पहले दिया था मॉरिस गाइवर के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? मॉरिस गाइवर के द्वारा, बिल्कुल, ठीक है। तो इसकी जो तो जो उपाधि है वो किसके द्वारा दी थी? तो मॉरिस गाइवर के द्वारा दी गई थी। तो ये ध्यान रखना, मॉरिस गाइवर कौन था, ध्यान रखना, ये वाइस चांसलर था, vice chancellor of Delhi University, vice chancellor of Delhi University, ठीक है ना। जो मॉरिस गाइवर जो है ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के क्या थे दोस्तों? वाइस चांसलर थे, जिन्होंने डॉक्टर एस आर रंगनाथन को क्या कहा था? फादर ऑफ Library Science कहा था। क्या कहा था दोस्तों? फादर ऑफ Library Science कहा था दोस्तों। सुजीत कुमार जी कैसे कोर्स परचेज करना, तो कोर्स परचेज करने के लिए दिए गए नंबर पर जरूर एक बार बात कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जो Library Science जो वर्ड है सबसे पहले डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा शुरू किया गया था।
और डॉक्टर एस आर रंगनाथन जो है वो क्या है दोस्तों, दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे उस, सॉरी डॉक्टर एस आर रंगनाथन को LIBRARY SCIENCE के जो फादर कहा जाता है दोस्तों। और ये उपाधि तो है पुस्तकालय विज्ञान जनक की उपाधि जो है, एक व्यक्ति का नाम है मॉरिस गाइवर, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के उस समय क्या थे भाई, वाइस चांसलर थे। क्या थे दोस्तों, वाइस चांसलर थे। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट तरीका आपको अच्छे तरीके से बताते हैं दोस्तों। ठीक है ना दोस्तों, अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि world's, world's first library science school, library science school, ठीक है ना भाई, दुनिया की पहली, दुनिया की पहली पुस्तकालय विज्ञान का विद्यालय, पुस्तकालय विज्ञान का स्कूल, पुस्तकालय विज्ञान का स्कूल, ठीक है ना भाई, पुस्तकालय विज्ञान का स्कूल। ठीक है, अब ये सवाल हमेशा कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि the world's first library science school, दुनिया की पहली LIBRARY SCIENCE स्कूल है, ये किसके द्वारा शुरू की गई थी? कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। आपको पता होना चाहिए भाई, आप LIBRARY SCIENCE पढ़ रहे हो तो कम से कम ये भी पता होना चाहिए कि भाई वर्ल्ड की सबसे पहले जो LIBRARY SCIENCE का जो विद्यालय खुला था, ये विद्यालय किसके द्वारा शुरू किया गया था, कहाँ पर किया गया था, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों। जल्दी से आंसर दीजिए आप, ठीक है ना। सर आपसे बात जो हो सके वो नंबर दे दीजिए। बिल्कुल मैंने नंबर दे दिया, अभी बताया आपको, अभी बता दूंगा मैं आपको, ठीक है ना दोस्तों। पहली स्कूल किसके द्वारा शुरू की गई थी? बिल्कुल रानी खान जी ने सबसे पहले आंसर दिया है। तो वर्ल्ड की सबसे पहली जो स्कूल है उसको शुरू किया गया था, स्टार्टेड बाय, उसको शुरू किया गया था, क्या नाम था, मेलविल डीवे। किसके द्वारा दोस्तों? मेलविल डीवे के द्वारा इस स्कूल को शुरू किया गया था, ठीक है दोस्तों, ठीक है। और इस स्कूल का नाम क्या था? सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो स्कूल शुरू की गई थी उस स्कूल का नाम क्या था, उस विद्यालय का नाम क्या था? तो उस विद्यालय का नाम था स्कूल ऑफ लाइब्रेरी इकोनॉमी, ठीक है ना, लाइब्रेरी स्कूल ऑफ इकोनॉमी। उसका नाम क्या था स्कूल का? लाइब्रेरी स्कूल ऑफ इकोनॉमी, ठीक है ना, लाइब्रेरी स्कूल ऑफ इकोनॉमी। ये क्या था दोस्तों? स्कूल का नाम था, ठीक है। और दुनिया की पहली जो स्कूल है उसकी स्थापना कहाँ पर हुई थी? सबसे इंपॉर्टेंट है एस्टेब्लिश्ड। एस्टेब्लिश्ड का मतलब होता है स्थापना। उस विद्यालय की स्थापना कहाँ पर हुई दोस्तों? जल्दी से बताइए। At Columbia college, Columbia कहां पर हुई थी दोस्तों? कोलंबिया कॉलेज में, ध्यान रखना। तो जहां मेलविन डीवी के द्वारा इसको शुरू किया गया था, स्कूल ऑफ लाइब्रेरी इकोनॉमी या लाइब्रेरी स्कूल ऑफ इकोनॉमी जो है ये शुरू की गई थी मेलविन डीवी के द्वारा। बिल्कुल पैसा बनाओ डीवी के द्वारा कोलंबिया में शुरू की गई थी, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई, ये चीज आपको ध्यान रखना। तो ये कोलंबिया कॉलेज में ये सवाल हमेशा कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। तो आप सभी से निवेदन कर रहा हूं कि आप एक बार इस क्लास का जो है जरूर इस क्लास को लाइक कर दीजिए और इस क्लास को लास्ट तक रखिए, ताकि आपको लास्ट में जो मैंने टॉपिक पढ़ाया है ना उसके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको लास्ट में सॉल्व करने हैं, ताकि आपको पता चलेगा कि भाई जो मैं लाइव आपको पढ़ा रहा हूँ कितना समझ में आ रहा है और लास्ट में कितने सवालों का आंसर आपका सही हो रहा है। ये भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। लाइव में क्या तो लाइव में आपका ये आईक्यू पता चलेगा आपको कि LIBRARY SCIENCE के सब्जेक्ट को कितना आपको पकड़ में आ रहा है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। फिर इस जो ये किताब ये स्कूल है, इस स्कूल को खोला गया था, ठीक है ना भाई, जल्दी से बताएं आप। It this school was open, इस स्कूल को खोला गया था। इस स्कूल को कब खोला गया था? बिल्कुल चंदन कुमार जी बता रहे हैं अठारह सौ अठासी, अठारह सौ अठासी बता रहे हैं, अठारह सौ अठासी गलत है, जल्दी से बताइए आप, ठीक है ना भाई, जल्दी से बताइए आप सभी लोग। बिल्कुल अठारह सौ अठासी गलत हो गया दोस्तों, अठारह सौ सत्तासी होगा, एक साल ये होगा दोस्तों, ठीक है ना। सर जी इंग्लिश में ना पढ़ा कर हिंदी में पढ़ाया तो बहुत बढ़िया लगे सर। देखिए जहां पर जरूरत होती है, अब जैसे अब लाइब्रेरी स्कूल ऑफ इकोनॉमी को मैं वापस हिंदी में लिखूंगा तो आपको नहीं लगता कि आप लोग बोर हो जाओगे, ठीक है ना। अब जैसे कोलंबिया कॉलेज है तो कोलंबिया कॉलेज को मैं कोलंबिया हिंदी में लिखूंगा तो आप लोग बोर हो जाओगे। एक ही चीज को दो बार लिखोगे तो आप ही लोग बोर हो जाओगे। मैं तो हिंदी में भी लिख दूंगा क्योंकि मैं तो बाईलिंगुअल पढ़ाना को जो है पसंद करता हूं दोस्तों। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है चीज, ये ध्यान रखना। तो जनवरी, जनवरी फाइव अठारह सौ सत्तासी, ऑन जनवरी फिफ्थ अठारह सौ सत्तासी with enrolment, with enrolment of twenty students, ठीक है ना। कितने स्टूडेंट्स आए थे? बीस विद्यार्थियों ने, बीस विद्यार्थियों के साथ इन्होंने इस स्कूल को शुरू किया था दोस्तों, ठीक है ना भाई। ये चीज आपको ध्यान रखना है। सुनिए इधर सवाल क्या बनेगा पहला कि वर्ल्ड की पहली LIBRARY SCIENCE, ध्यान रखना इधर, वर्ल्ड की पहली LIBRARY SCIENCE स्कूल का नाम क्या है? ये स्कूल मेलविन डीवी के द्वारा शुरू किया गया था। इस स्कूल का नाम है लाइब्रेरी स्कूल ऑफ इकोनॉमी।
और इस, इस, इस स्कूल की स्थापना जो है कहाँ पर हुई थी भाई? कोलंबिया कॉलेज में हुई थी। कहाँ हुई थी दोस्तों? कोलंबिया कॉलेज में। और इस स्कूल की स्थापना या इस स्कूल को खोला गया था अठारह में विथ एनरोलमेंट ऑफ 20 स्टूडेंट्स। जब इस स्कूल को खोला गया था 5 जनवरी अठारह में तो कितने विद्यार्थी आए थे पता है आपको? तो ध्यान रखना है कि ये कितने विद्यार्थी आए थे? 20 विद्यार्थियों के साथ इस स्कूल को शुरू किया गया था। कितने विद्यार्थियों के साथ दोस्तों? 20 जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ इसको शुरू किया गया था। ठीक है, आप सभी से निवेदन है कि प्लीज आप करीबन 300 लोग देख रहे हैं, एक बार लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों, एक बार लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों, ठीक है ना। तो कोलंबिया जो कॉलेज है, तो ये कोलंबिया कॉलेज कहाँ पर है दोस्तों? अमेरिका में। अमेरिका की कौन से शहर में? न्यूयॉर्क शहर के अंदर। कहाँ पर है दोस्तों? न्यूयॉर्क शहर के अंदर, ठीक है। और आप सभी से मैं निवेदन करना चाहता हूं कि जो Library Science को पहली बार पढ़ रहे हैं उन सबसे ये कहना चाहता हूं कि आप अपना पेन और रजिस्टर भी अपने साथ में रखें, ध्यान रखना, पेन और रजिस्टर भी अपने साथ में रखें। और जिसको इंग्लिश में लिखने की प्रॉब्लम है, मैं हिंदी में बोल रहा हूं तो आप हिंदी में भी लिख सकते हैं। Columbia college New York, New York शहर कहाँ पर है दोस्तों? तो न्यूयॉर्क शहर है आपके, ध्यान रखना, अमेरिका के अंदर। क्या है दोस्तों? अमेरिका के अंदर है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। समझ में आ गया भाई आपको? तो वर्ल्ड की पहली स्कूल जो है मेलविन डीवी के द्वारा शुरू की गई थी। नाम ये था कोलंबिया कॉलेज न्यूयॉर्क में, और स्कूल को खोला गया था 5 जनवरी अठारह सौ सत्तासी में। 20 स्टूडेंट्स ने इसके अंदर जो है एनरोल्ड लिया था दोस्तों, भाग जो है एडमिशन लिया था। अब उसके बाद हम सब सबसे पहले हम बात करते हैं आगे देखिए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि first, first library science, first library science book on, sorry first book on, एक मिनट, ठीक है, ध्यान दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको। First book on library science in India, in India, Bharat में, भारत में पुस्तकालय विज्ञान, भारत में पुस्तकालय विज्ञान पर पहली किताब, भारत में पुस्तकालय विज्ञान पर पहली पुस्तक, ध्यान रखना। ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि भारत के अंदर जो है पुस्तकालय विज्ञान पर पहली किताब का क्या नाम था, ठीक है दोस्तों। ये हमेशा पूछा जाता है सवाल, आपको पता होना चाहिए कि भाई आप Library Science शुरू कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए इंडिया में Library Science की पहली किताब का नाम क्या था। जल्दी से आंसर दीजिए, आप सभी लोग आंसर दीजिए। सर मैं आ, मेहरानगढ़ से हूँ, बिल्कुल। बिहार लाइब्रेरी की वैकेंसी बहुत जल्द हूँ सर, ठीक है ना। बिल्कुल सीमा कुमारी जी ने अच्छा आंसर दिया है, हिंट्स ऑन लाइब्रेरी जो है एडमिनिस्ट्रेशन कहा है इन्होंने, ठीक है ना भाई, ये चीज़ ध्यान रखना। तो ध्यान रखना है कि सबसे इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान पर पहली किताब का नाम क्या था? पुस्तकालय विज्ञान पर, तो ध्यान रखना है पुस्तकालय विज्ञान पर पहली किताब का नाम था हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन। क्या नाम था दोस्तों? हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। इसको अगर मैं हिंदी में भी लिखूंगा तो भी यही लिखा जाएगा दोस्तों, अगर मैं इसको हिंदी में भी लिखूंगा, ठीक है ना दोस्तों, तो भी यही लिखा जाएगा, ध्यान रखना। तो भारत में पुस्तकालय विज्ञान पर पहली किताब है, उस पहली किताब का नाम है दोस्तों हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन। ये पहली किताब का नाम है दोस्तों। इस किताब को लिखा गया था, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस किताब को लिखा गया था बी एच मेहता। किसके द्वारा दोस्तों? इस किताब के जो राइटर कौन है दोस्तों? इस किताब को लिखा गया था बी एच मेहता के द्वारा, ध्यान रखना। ये five laws of library science नहीं है, five laws of library science doctor S R Ranganathan की पहली किताब है। बहुत सारे विद्यार्थी five laws of library science कहते हैं, भाई five laws of library science doctor S R Ranganathan की किताब है पहले, जो 1931 में प्रकाशित हुई थी। मैं ये पूछ रहा हूं भारत की पहली Library Science पर, भारत की पूछ रहा हूं मैं, इंडिया की, ध्यान रखना। इंडिया की जो पहली किताब है वो जो है हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन है। इस किताब को लिखा गया था बी एच मेहता के द्वारा। इस किताब को पब्लिश किया गया था, बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान रखना। इस किताब को पब्लिश किया गया था 1913 में। कब किया था दोस्तों? 1913 में जो है इस किताब को जो है पब्लिश किया गया था, 1913 में इस किताब को पब्लिश किया गया था दोस्तों, ठीक है। और इसी किताब का जो इंट्रोडक्शन है, क्या है दोस्तों? इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का मतलब क्या होता है? प्रस्तावना, ठीक है ना भाई। इस किताब का जो प्रस्तावना है वो किसके द्वारा लिखी गई थी? डब्ल्यू ए बॉर्डन के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? इस किताब की जो प्रस्तावना है, तो ध्यान रखना है कि किसके द्वारा लिखी गई थी? डब्ल्यू ए बॉर्डन के द्वारा इस किताब की प्रस्तावना लिखी गई थी, ठीक है दोस्तों। तो कहने का मतलब सवाल को आप समझिए। सवाल ये कह रहा है कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान पर पहली किताब का नाम क्या है? तो ध्यान रखना है कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान पर पहली किताब का नाम है हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन। इस किताब को लिखा गया था बी एच मेहता के द्वारा और इस किताब पब्लिश हुई थी 1913 में। कब पब्लिश हुई थी दोस्तों? 1913 में। और इंट्रोडक्शन, इस किताब की जो प्रस्तावना है वो आपके डब्ल्यू ए बॉर्डन के द्वारा इसका इंट्रोडक्शन लिखा गया था, प्रस्तावना लिखी गई थी दोस्तों, ठीक है भाई।
अब हम बात करते हैं दोस्तों आगे, ठीक है ना, अब आगे बात करते हैं हम, उसके बाद पहली किताब हो गई। अब हम बात करते हैं द फर्स्ट इंग्लिश जनरल, ठीक है ना, the first English journal on library science, on library science, ध्यान रखना, ठीक है ना। पुस्तकालय विज्ञान पर, पुस्तकालय विज्ञान, पुस्तकालय विज्ञान की पहली, पहली अंग्रेजी पत्रिका। अब मैंने क्या सवाल पूछा है, ध्यान रखना। अब मैंने कहा है कि पहली अंग्रेजी पत्रिका का क्या नाम है दोस्तों। पहले सवाल तो ये पूछा था मैंने कि पुस्तकालय विज्ञान पर भारत में पहली किताब का नाम क्या है, ठीक है दोस्तों, सुनिए इधर, पुस्तकालय विज्ञान में भारत में पहली किताब है। अब मैं पूछ रहा हूं यहाँ पर कि पहली इंग्लिश जनरल, जनरल का मतलब होता है पत्रिका, पुस्तकालय विज्ञान की पहली अंग्रेजी जो पत्रिका है ये किसके द्वारा है? सर आपके समझाने का तरीका ठीक है, आगे देखिए, बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल है। राजकिशोर जी ने कहा है कि पहली इंग्लिश जर्नल है लाइब्रेरी मिसलेनी है, बिल्कुल ठीक है ना। विपिन चौहान जी कह रहे बी एच में टोटल इंग्लिश में पढ़ाया जा रहा है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। तो लाइब्रेरी मिसलेनी ध्यान रखना। तो इस किताब का नाम क्या है दोस्तों? नहीं सॉरी, ये पत्रिका है, पहली पत्रिका है, पहली पत्रिका का नाम है लाइब्रेरी मिसलेनी। क्या नाम है दोस्तों? जिसको इंग्लिश में लिखने में प्रॉब्लम हो रही है वो हिंदी में भी लिख सकते हैं। तो ध्यान रखना है, पहली किताब तो थी वो हिंट्स ऑन लाइब्रेरी, ठीक है ना, हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन है, लेकिन पहली जो जनरल है, जनरल का मतलब होता है पत्रिका, उस पत्रिका का नाम क्या था? लाइब्रेरी मिसलेनी। क्या नाम था दोस्तों? लाइब्रेरी मिसलेनी। ये सवाल कई बार पूछा जाता है, ठीक है ना। और इस किताब की जो अवधि है, अवधि का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, सॉरी इस, इस पत्रिका की फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है? अवधि। तो इसकी अवधि क्या है दोस्तों? क्वार्टरली। क्या दोस्तों? क्वार्टरली। तो क्वार्टरली का मतलब क्या होता है दोस्तों? त्रैमासिक। ये ध्यान रखना, ये कई बार पूछा जाता है कि जो ये पत्रिका है ये जनरल है, इस जनरल की जो कह सकते हैं कि अवधि या फ्रीक्वेंसी कह सकते हैं कि इसके जो है अवधि क्या होती है, तो इसकी अवधि जो है ये ध्यान रखना आपकी इसके त्रैमासिक है, ठीक है। इस पत्रिका को पब्लिश किया गया था, ठीक है ना भाई, इस पत्रिका को पब्लिश किया गया था 1912 में, ठीक है ना भाई। किसके द्वारा दोस्तों? 1912 में जो है इसको जो है क्या कह सकते हैं, इस, इस पत्रिका को पब्लिश किया गया था, प्रकाशित किया गया था, ठीक है ना। और इसको पब्लिश किया गया था तीन भाषाओं में। कौन कौन से तीन भाषाओं में प्रकाशित किया गया था? ठीक है ना, इसको पब्लिश किया गया था एक तो इंग्लिश में, ठीक है ना, दूसरा गुजराती में और तीसरा मराठी में।
ठीक है ना। इस पत्रिका को तीन भाषा में प्रकाशित किया गया था। कौन सी तीन भाषा हैं दोस्तों? पहली है इंग्लिश, दूसरी है गुजराती, तीसरी है मराठी। क्या है दोस्तों? मराठी है। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि ये जो पहली, जो Library Science पर पहली जनरल है, क्या है दोस्तों? ये पहली जनरल है, ध्यान रखना। और इस पत्रिका का पहला एडिटर, द फर्स्ट एडिटर, ये कई बार सवाल पूछा जाता है, ध्यान रखना। प्रथम संपादक क्या है दोस्तों? प्रथम संपादक। तो प्रथम संपादक कौन था दोस्तों? बहुत सारे बच्चों ने लिखा था। जो ये पत्रिका है, जो ये जनरल है, पहली इंग्लिश जर्नल है, ठीक है। के एल मीना जी कह रहे sir librarian grade third grade और सेकंड ग्रेड में आपके बैच पे पेपर फर्स्ट का जो नए पचास जिलों के अनुसार करवाएंगे या सर यही कोर्स रहेगा? बहुत जल्द करवाएंगे, एक बार नोटिफिकेशन आने दीजिए। आपको जो है ज्योग्राफी चेंज होगी, बाकी तो लगभग सेम ही होता है, ठीक है ना। राजस्थान जीके के अंदर मैं आपको बता देता हूँ, आप अपना हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर पढ़ते रहिए, चेंज होगा तो थोड़ा ज्योग्राफी चेंज होगा, वो हम करवा देंगे, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है दोस्तों। बिल्कुल जे एस कोडालकर, इसका जो प्रथम संपादक कौन है दोस्तों? जे एस कोडालकर। कौन है दोस्तों? जे एस कोडालकर नाम का जो व्यक्ति है, जो इस पत्रिका का क्या था दोस्तों? पहला संपादक था। क्या था दोस्तों? संपादक था। तो आपको यह पता चल गया है कि Library Science पर पहली किताब का नाम क्या है? हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन था। लेकिन Library Science पर जो पहली अंग्रेजी पत्रिका है, तो पहली अंग्रेजी पत्रिका, तो पत्रिका का नाम है लाइब्रेरी मिसलेनी, क्योंकि वहां पर सीधा सवाल आएगा कि what is library miscellany, library miscellany क्या है? ऑप्शन ए, ठीक है ना, first book of library science, option B first English journal on library science, option C first text book of library science, ठीक है ना, क्या है? तो लाइब्रेरी मिसलेनी जो है फर्स्ट इंग्लिश जर्नल है Library Science की। तो पुस्तकालय विज्ञान की प्रथम अंग्रेजी पत्रिका क्या नाम है? लाइब्रेरी मिसलेनी नाम है दोस्तों। तो लाइब्रेरी फर्स्ट, ठीक है ना, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अगर वहां पर सवाल बन जाए first text book, first text book, first text book on library science, library science, ठीक है ना भाई, पुस्तकालय विज्ञान की पहली टेक्स्ट बुक, पुस्तकालय विज्ञान की प्रथम टेक्स्ट बुक, ध्यान रखना, क्या कहते हैं इसको? टेक्स्ट बुक, ठीक है ना। ये कई बार सवाल आता है हमेशा परीक्षा के अंदर, तो वहां पर सवाल पूछा जाता है कि पुस्तकालय विज्ञान की पहली टेक्स्ट बुक क्या है, तो आपको पता होना चाहिए, बुक हमने पढ़ ली, जनरल हमने पढ़ लिया था। अब सवाल बनता है कि टेक्स्ट बुक कौन सी है दोस्तों, ठीक है ना भाई। तो पंजाब रीस्टोरर का सिलेबस बहुत जल्द आएगा दोस्तों, ठीक है ना, बिल्कुल। तो पहली जो टेक्स्ट बुक है उस टेक्स्ट बुक के बारे में बताइए जल्दी से। बिल्कुल रिट्टू सिंह जी ने सही जवाब दिया है, पंजाब लाइब्रेरी प्राइमर, ध्यान रखना। तो पहली जो टेक्स्ट बुक है वो कौन सी है दोस्तों? पंजाब लाइब्रेरी प्राइमर। क्या नाम है दोस्तों? पंजाब लाइब्रेरी जो प्राइमर है, ये ध्यान रखना, ये एक पहली टेक्स्ट बुक है। क्या है दोस्तों? पहली टेक्स्ट बुक है। तो आपको पता है कि 1915 में 1915 में जो है एक लाइब्रेरियन आया था अमेरिका से, जिसका नाम क्या था? एडी डिक्सन। क्या था दोस्तों? एडी डिक्सन, ध्यान रखना। सर जो आपके पास आप पढ़ा रहे हैं वो आपके बुक सर मिल जाएगा क्या? जी नहीं, जो भी कंटेंट मैं पढ़ा रहा हूँ ये सारा कंटेंट आपको हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप के अंदर मिलेगा और जहाँ से आपको नोट्स बनाने होंगे, ध्यान रखना। हमने हमारे ऐप के अंदर पूरा कंटेंट आपको पढ़ाया है, एक एक चीज़ डिटेल दी है, इसलिए तो मैं बार बार ये कह रहा हूँ आपको, छः रजिस्टर डाल के आप छः बार नोट्स, छः रजिस्टर बनाइए और एक एक टॉपिक को बढ़िया इंडेक्स में लिखकर नोट्स बना लीजिए, ताकि ये सारा जो कंटेंट है वहाँ पर आपको एक सिस्टमेटिक तरीके से मिल जाएगा। अब यूट्यूब पर जो हम जो भी सिलेबस होता है उसका ज़्यादा नहीं पढ़ा पाते, हमारे लिए भी बहुत सारी चीज़ें होती है, इतना टाइम नहीं मिलता, ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक है। तो भारत में पहली बार पंजाब यूनिवर्सिटी में आया था जो है एडी डिक्सन। तो ध्यान रखना है इस बुक, बुक को किसके द्वारा लिखा गया था? तो ध्यान रखना है इस किताब को लिखा गया था एडी डिक्सन के द्वारा, ठीक है ना भाई, एडी डिक्सन के द्वारा इस किताब को लिखा गया था, ठीक है ना। और इस किताब को जो है पब्लिश किया गया था, पब्लिश्ड इन, इस किताब को पब्लिश किया गया था 1916 में। कब किया गया था दोस्तों? 1916 में किया गया था दोस्तों, ठीक है ना भाई। सर कंचन कुमार जी कह रहे हैं कि सर हमें बीएलएस के लिए अच्छे से गाइड कीजिए। बिल्कुल गाइड करूंगा मैं आपको, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। अगर आपको देखो मेरी बात सुनिए, अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है ना तो आप बिल्कुल मुझे इस नंबर पे कॉल कीजिएगा। ये आप अपने नंबर, अपने फोन, ये नंबर बता रहा हूँ मैं, eight nine four nine double nine two three six one, ये मेरे नंबर है। आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम है तो मैंने कल भी 20 लोगों से बात की थी, ध्यान रखना, मैंने कल भी 20 स्टूडेंट से बात की थी। तो अगर आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है या सवाल है या जवाब है, बिल्कुल आप इस नंबर पे आप कभी भी कभी भी कॉल कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना भाई, ये चीज़ ध्यान रखना है। और ये पहले जो किताब है इसको पब्लिश किया गया था, इसको पब्लिश किया गया था बाय पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के द्वारा।
किसके द्वारा दोस्तों? पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के द्वारा ये जो पहली जो टेक्स्ट बुक है, इस टेक्स्ट बुक इस टेक्स्ट बुक को जो है क्या किया दोस्तों, पब्लिश किया गया था दोस्तों, ठीक है ना। और इसको पब्लिश किया गया था 1916 में, और कौन सी भाषा में? इंग्लिश भाषा में किया गया था। देखिए आखिरकार इस किताब को पब्लिश करने का उद्देश्य क्या था पता आपको? तो पंजाब यूनिवर्सिटी के द्वारा अमेरिका से मेलविन डीवी का एक शिष्य था, ध्यान रखना, अमेरिका में से जो मेलविन डीवी का शिष्य था जिसका नाम था Eddie Dixon. Eddie Dixon Punjab university में ध्यान रखना है कि 1915 में आया था। तो 15 में जब वो एडी डिक्सन पंजाब यूनिवर्सिटी में आया था तो उसने क्या किया कि उस पंजाब राज्य में जितने भी लाइब्रेरियंस हैं उन सारे लाइब्रेरियंस को एक जगह पे इकट्ठा किया था और इकट्ठा करके उन्होंने फर्स्ट लाइब्रेरी ट्रेनिंग देना शुरू किया था। तो एडी डिक्सन जब पहली बार पंजाब यूनिवर्सिटी में आया था, उन्होंने सोचा कि भाई मैं इंडिया में कितने समय तक रहूंगा। तो उन्होंने क्या किया कि पंजाब राज्य के आसपास जितने भी लाइब्रेरियंस थे जो लाइब्रेरी में इंटरेस्ट लेते थे, उन सभी लाइब्रेरियंस को बुलाया और बुलाकर उन्होंने क्या किया था, लाइब्रेरी जो है LIBRARY SCIENCE में उन्होंने ट्रेनिंग देना शुरू किया था, LIBRARY SCIENCE का प्रशिक्षण देना शुरू किया था। तो वो जो भी प्रशिक्षण के अंदर जो रूल्स रेगुलेशंस बनाए थे, ठीक है ना, जो भी किस तरीके से उन्होंने ट्रेनिंग दी थी, उस ट्रेनिंग के बारे में जो है उन्होंने अपनी जो जो ये टेक्स्ट बुक है पंजाब लाइब्रेरी प्राइमर, इस टेक्स्ट बुक के अंदर उन्होंने ट्रेनिंग के अंदर जो भी उसको सिखाया था वो सारी चीजें जो है इन्होंने अपनी जो प्रथम टेक्स्ट बुक है LIBRARY SCIENCE Punjab library primary में उन्होंने सारी ट्रेनिंग के बारे में बताया था दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। आइए आगे शुरुआत करते हैं। और भारत के first mobile library, first mobile library, first mobile library, तो ध्यान रखना भारत में फर्स्ट मोबाइल लाइब्रेरी कहां शुरू की गई थी, ठीक है ना भाई। भारत में, भारत में पहली मोबाइल लाइब्रेरी, पहले मोबाइल पुस्तकालय, पहला मोबाइल पुस्तकालय कहां शुरू किया गया था दोस्तों? जल्दी से आंसर दीजिए। जी जी, अगर आपको किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम है दिए गए नंबर पे कॉल कर दीजिए दोस्तों, ठीक है सर। 60 नंबर आ रहे हैं ओबीसी से, LIBRARY SCIENCE में चांस है क्या? बिल्कुल चांस है आपके, अगर 60 के आसपास है थोड़ा चांस है, लेकिन अभी फाइनल आंसर की आने दीजिए, अभी केवल ऑफिशियल आंसर ही आई है दोस्तों, अभी क्या आने दीजिए, फाइनल आंसर आने दीजिए ताकि आपको पता चल जाएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक है ना भाई।
बिल्कुल विवेक कुमार जी ने सबसे पहले आंसर दिया है कि पहली मोबाइल लाइब्रेरी जो है शुरू की गई थी, तो वो शुरू की गई थी स्टार्टेड इन मद्रास। कौन से राज्य में दोस्तों? मद्रास में जो है पहली जो मोबाइल लाइब्रेरी है उसको शुरू की गई थी। लेकिन इसका इनोग्रेशन, इनोग्रेशन का मतलब होता है उद्घाटन, इसका जो इनोग्रेटेड किसके द्वारा किया गया था, जल्दी से बताइए आप। फर्स्ट मोबाइल लाइब्रेरी है उद्घाटन, ठीक है ना भाई, इसका इनोग्रेशन किसके द्वारा शुरू किया गया था, जल्दी से आंसर दीजिए आप सभी लोग, जल्दी से आंसर दीजिए आप सभी लोग, ठीक है ना। इसका जो उद्घाटन है, इसका ये उद्घाटन है किसके द्वारा शुरू किया गया था, जल्दी से आंसर बताइए आप सभी लोग, ठीक है, ठीक है ना। इसका जो उद्घाटन है वो उद्घाटन किया गया था डॉक्टर एस आर रंगानाथन के द्वारा। इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था दोस्तों? डॉक्टर एस आर रंगानाथन के द्वारा, ध्यान रखना। बिल्कुल पारस पाल जी ने अच्छा आंसर दिया है। डॉक्टर एस आर रंगानाथन के द्वारा इसका जो है क्या गया था, उद्घाटन किया गया था। और उद्घाटन कब किया गया था दोस्तों? तो इनोग्रेशन किया गया था ऑन ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 1931, ठीक है ना, ठीक है ना, 21 अक्टूबर 1931 में इसका उद्घाटन किया गया था दोस्तों, ठीक है ना भाई। ये चीज आपको ध्यान रखना है। के एल मीना जी बार बार आप मैसेज लिख रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी कुछ टॉपिक बचे हुए हैं, बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान रखना। तो 1931 में जो है इसको जो है पहली मोबाइल लाइब्रेरी जो है मद्रास में शुरू की गई थी, और किसके द्वारा दोस्तों? डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा। और इसका उद्घाटन जो है डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा 21 अक्टूबर 1931 में इसका उद्घाटन शुरू किया गया था। कब किया गया था? 21 अक्टूबर 1931 में, ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ठीक है। तो आप सभी से निवेदन है कि आप एक बार अच्छी तरीके से नोट्स बना लीजिए, और नोट्स बनाने के बाद जब ये चीजें बार-बार आप पढ़ोगे ना तो आपको मजा आ जाएगा दोस्तों। मैं फिर से कह रहा हूं दोस्तों, क्योंकि आज हमने Library Science की जो बेसिक चीजें हमने पढ़ी थी, आपको पता चलना चाहिए Library Science कहाँ से आया, कौन सी भाषा से बना, Library Science के ऊपर पहली किताब का नाम क्या था, Library Science की पहली पत्रिका का क्या नाम था, Library Science की पहली टेक्स्ट बुक का नाम क्या था, और दूसरी बात है कि भारत में पहली मोबाइल लाइब्रेरी किसके द्वारा शुरू की गई थी। ये सवाल जो है ये हमेशा ध्यान रखना है कि कहीं ना कहीं आप जो पुराने पेपर आप देखोगे तो हमेशा ये सवाल K V S, E M R S और भी बहुत सारे जो ये जो है डी एस एस बी में ऐसा सवाल हमेशा पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है ना। सर मेरा महत्वपूर्ण सवाल है जिसे आपसे जिसने ऑलरेडी ई एम आर एस लिया हुआ उसको राजस्थान फ्री है, जिन्होंने ईएमआरएस का कोर्स लिया हुआ है उनको राजस्थान भी फ्री है और बिहार भी फ्री रहेगा, ध्यान रखना। जिन्होंने ईएमआरएस का कोर्स लिया हुआ है उनको राजस्थान और ईएम राजस्थान और बिहार दोनों फ्री मिलेगा दोस्तों, आपको अलग से लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, आइए कुछ सवाल जो इंपॉर्टेंट सवाल आज हम बात करते हैं दोस्तों। पहला सवाल है, जल्दी से बताइए आप, पहले सवाल का आंसर बताइए जल्दी से। आप सभी लोग जवाब देंगे, ध्यान रखना। मैं आपसे एक उम्मीद रखता हूं और मैं आपसे एक उम्मीद लेकर आज सवाल पूछ रहा हूं, आप सभी लोग कमेंट करेंगे, ध्यान रखना। सभी लोग कमेंट करीजिए कि लाइब्रेरी शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा से हुई थी, तो लाइब्रेरी शब्द की जो उत्पत्ति है वो लैटिन भाषा के कौन से शब्द से हुई थी? जल्दी से आंसर दीजिए मुझे, जल्दी से आप सभी लोग आंसर दीजिए, आप जल्दी से आंसर दीजिए। आपने, मैंने आपको बेसिक पढ़ाया था Library Science का, जो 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 टॉपिक मैंने पढ़ाए थे, अब मैं उसमें से सवाल बनाया मैंने, तो सवाल बनाया तो जल्दी से आंसर दीजिए, ठीक है ना दोस्तों जी। तो लैटिन भाषा के आ, कौन लाइब्रेरी शब्द कौन सी भाषा से लिया गया है दोस्तों? वो लिया गया है दोस्तों आपके लाइबर। कौन सी है दोस्तों? लाइबर। जिन्होंने ए ऑप्शन बताया है उनका सबका सही है दोस्तों। कौन सा वर्ड है दोस्तों? लाइबर वर्ड है। कौन सा वर्ड है दोस्तों? लाइबर वर्ड है। अगर ध्यान रखना फ्रेंच लैंग्वेज होता है यहाँ पर, ठीक है ना, लैटिन वर्ड की जगह ध्यान रखना है कि फ्रेंच वर्ड होता, क्या होता दोस्तों? फ्रेंच वर्ड, ठीक है ना दोस्तों। अगर लैटिन वर्ड की जगह यहाँ पर फ्रेंच वर्ड होता तो फ्रेंच वर्ड होता तो वहां पर ध्यान रखना है कि लाइब्रेरी शब्द फ्रेंच वर्ड के कौन सा वर्ड है? लिब्रा। अगर यहाँ पर लैटिन की जगह अगर वहां पर फ्रेंच वर्ड होता तो क्या होता दोस्तों? लिब्रा होता। क्या होता दोस्तों? लिब्रा होता। ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना भाई। स्मिता जी मेरी बुक वाली क्वेरी अभी तक हो गई है। स्मिता जी अभी आपको फोन किया, फोन कर दिया जाएगा आपको, ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना है। सर मार्केट में लाइब्रेरी का बुक नहीं मिल रहा है, ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। अगर फ्रेंच वर्ड होता तो यहाँ पर क्या होता आंसर? लिब्रा। यस, अगला क्वेश्चन है, पुस्तकालय विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? अभी मैंने बताया था कि the library science जो वर्ड है पहली बार किसके द्वारा शुरू किया गया था? जल्दी से आंसर दीजिए। आदित्य राज जी सर आपने आईडी नहीं दिया था, पता नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, लाइब्रेरी का मतलब ही पुस्तक होता है, बिल्कुल बहुत अच्छा। लाइबर का मतलब भी क्या होता है दोस्तों? पुस्तक होता है। बहुत अच्छा लिखा आपने। लाइबर मीनिंग मीन्स, लाइब्रेरी, लाइब्रेरी मीन्स का मतलब क्या होता है दोस्तों? बुक होता है। क्या होता है दोस्तों? बुक होता है, ठीक है। तो LIBRARY SCIENCE को पहली बार जो है किसके द्वारा शुरू किया गया था? डॉक्टर एस आर रंगानाथन के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? डॉक्टर एस आर रंगानाथन के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। Melvin Dewey started, Melvin Dewey ने शुरू किया था पहला लाइब्रेरी स्कूल, ठीक है दोस्तों। मेलविन डिवी के द्वारा वर्ल्ड का पहला लाइब्रेरी स्कूल जो है शुरू किया गया था, ठीक है ना। पहला जो लाइब्रेरी जो स्कूल है, सर आपका नंबर मिल सकता है क्या? पूजा वर्मा जी, जिसको भी मेरे से बात करनी है eight nine four nine double nine two three six one, इस नंबर पे आप कॉल कर दीजिएगा। मैं आपको जैसे ही फ्री होऊँगा, फ्री होने के बाद मैं आपसे बात कर लूँगा। तो ध्यान रखना है, तो लाइब्रेरी का पहला स्कूल कोलंबिया कॉलेज, और ये कोलंबिया कॉलेज कहाँ पर है दोस्तों? न्यूयॉर्क में है। कहाँ पर है दोस्तों? न्यूयॉर्क, अमेरिका की न्यूयॉर्क सिटी में जो है कोलंबिया कॉलेज में मेलविन डिवी के द्वारा पहला स्कूल शुरू किया गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, विश्व के प्रथम LIBRARY SCIENCE स्कूल के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of world's first library science school? के वर्ल्ड की पहली LIBRARY SCIENCE स्कूल के जो संस्थापक कौन थे, किसने ये स्थापना की थी? जल्दी से बताइए आप सभी लोग। वर्ल्ड की जो पहली जो LIBRARY SCIENCE की जो स्कूल है, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? जल्दी से आंसर दीजिए आप। गुरुजी क्या राजस्थान वाला स्टूडेंट्स एग्जाम दे सकता है क्या? बिल्कुल, LIBRARY SCIENCE वाले राजस्थान वाले भी एग्जाम दे सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अनुराग जी कह रहे हैं सर bihar librarian की न्यूज आई क्या? देखिए सर, मैं आपसे फिर से ये कहना चाहता हूँ कि आपने LIBRARY SCIENCE में डिप्लोमा या बीएलएस क्यों किया था? जल्दी से बताइए मुझे। आपने LIBRARY SCIENCE के अंदर डिप्लोमा या बीएलएस क्यों किया गया था? लाइब्रेरियन बनने के लिए। तो अगर आपने लाइब्रेरियन बनने का सपना देखा है तो आप अपनी तैयारी जारी रखिए, जारी रखिए दोस्तों। वैकेंसी आती रहेगी, लेकिन आप अपना तैयारी जरूर दीजिए। अगर आपको विश्वास नहीं है, मैं सीधा सा बात कह रहा हूँ, अगर आपको लगता है कि वैकेंसी नहीं आई तो क्या करेंगे, आ, कब आएगी, कैसे आएगी, अगर आपको लाइब-, लाइब्रेरी आने वाली LIBRARY SCIENCE की वैकेंसी के बारे में अगर विश्वास नहीं है तो बिल्कुल आप दूसरा कंपटीशन की तैयारी कर सकते हैं दोस्तों। देखिए, विश्वास पर तो पूरी दुनिया टिकी है। जब मेरा राजस्थान के अंदर, सुनिए इधर, जब मेरा राजस्थान के अंदर पहला कंपटीशन दिया था मैंने 2016 में, तो मेरा एक सवाल से सिलेक्शन नहीं हुआ था, ठीक है ना। एक सवाल, एक सवाल की वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था। तो अगर मेरा एक सवाल से सिलेक्शन नहीं होता, क्या मैं हताश होकर बैठ जाता वहां पर, या मैं निराश होकर बैठ जाता, तो आज इस, इस स्थिति में नहीं होता था। फिर उसके बाद राजस्थान में 2018 में वैकेंसी आई थी। राजस्थान में वापस एक वैकेंसी कब आई थी? 2018 में आई थी। और एग्जाम कब हुआ था? 2020 में, मतलब करीबन 2.5 साल बाद।
ठीक है ना दोस्तों? तो राजस्थान में ढाई साल बाद एग्जाम हुआ था। कितने साल बाद? ढाई साल। आप सोचिए, एक सेकंड के लिए आप कल्पना कीजिए, आप थोड़ा इमेजिन कीजिए, अपने दिमाग, थोड़ा दिमाग पर जोर लगाइए। राजस्थान के अंदर वैकेंसी आई थी मई 2018 में। वैकेंसी कब आई थी? मई 2018 में राजस्थान में वैकेंसी आई थी। फिर 2019 में पेपर आउट होने की वजह से वो कैंसिल हो गया था पेपर। फिर 2020 में कोरोना आया था और कोरोना के बाद मतलब ढाई साल बाद एग्जाम हुआ था। ध्यान रखना, कितने साल दोस्तों? ढाई साल बाद राजस्थान के अंदर एग्जाम हुआ था। वैकेंसी का नोटिफिकेशन आ गया था और नोटिफिकेशन आने के बाद ढाई साल बाद एग्जाम हुआ था। तो आप कल्पना कीजिए कि मैं और मेरे जैसे लोग ढाई साल तक एक सब्जेक्ट को पढ़ते रहे थे। आप समझिए इस चीज को थोड़ा। तो आप लिखिए, हमने ढाई साल तक एक सब्जेक्ट को लगातार पढ़ा था, तो हमने कितना दुख देखे, हमने कितना संघर्ष किया था। तो ढाई साल तक हमने पढ़ा, उसके बाद हमने ढाई साल के बाद एग्जाम हुआ था और मेरिट गई थी राजस्थान में 80 परसेंट। कितनी मेरिट गई थी राजस्थान में? 80 परसेंट गई थी। लेकिन मैंने ध्यान रखना है कि 85 परसेंट लाकर जो है मैंने नौकरी प्राप्त की थी। आप समझिए, मेरा संघर्ष समझिए आप। मेरिट गई थी उस समय 80 परसेंट मेरिट गई थी, लेकिन मैंने 85 परसेंट लाकर मैंने जो है इसके अंदर जॉब प्राप्त की थी। तो आप समझ लीजिए, तो कहने का मतलब कितना कंपटीशन होता है दोस्तों। तो पहले जो फाउंडर थे वो कौन थे दोस्तों? मेलविन डीवी था। कौन था दोस्तों? मेलविन डीवी था दोस्तों। उसके बाद Library Science पर भारत में प्रकाशित पहली किताब का नाम, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। Name the first book published in India on library science. पुस्तकालय विज्ञान पर प्रकाशित पहली किताब का नाम क्या है दोस्तों? ठीक है ना दोस्तों, पहली किताब का नाम क्या है दोस्तों? तो देखो देखो दोस्तों, संघर्ष एक जीवन है, आपको स्ट्रगल तो करना पड़ेगा, सीधी सी बात है दोस्तों। आप सोचते हैं कि देखिए दो चीजें होती है, मेहनत और आपकी किस्मत, ठीक है ना। आप मेहनत कर रहे हो लेकिन एग्जाम से पहले ऐसी कुछ घटनाएं आपके साथ हो जाती हैं, या आप एग्जाम में बैठते हैं, ठीक है ना दोस्तों, उस समय कुछ घटनाएं। सर आप ऐप में बाईलिंगुअल भूल गए क्या, बीएलएस का मुझे दस ईयर्स हो गए, तो सुनिए इधर। तो कई बार क्या होता है कि आपकी मेहनत उसके साथ आपकी किस्मत भी होती है, बहुत सारी चीज़ें रोल प्ले करती है दोस्तों। तो पुस्तकालय विज्ञान की जो पहली किताब है वो पहली किताब का नाम क्या है दोस्तों? हिंट्स ऑन लाइब्रेरी एडमिनिस्ट्रेशन। इस किताब को लिखा गया था इस किताब को लिखा गया था बी एच मेहता के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? बी एच मेहता के द्वारा। और इस किताब को प्रकाशित किया गया था 1913 में। इस किताब को प्रकाशित कब किया गया था दोस्तों? 1913 में इस किताब को प्रकाशित किया गया था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। अगला सवाल है कि लाइब्रेरियनशिप के पैसे का वास्तविक एहसास तब हुआ जब एक अमेरिकी जिसका नाम है आशा डॉन डिक्सन, एडी डिक्सन की मदद से भारतीय लाइब्रेरियन के लिए एक प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू हुआ था। तो प्रशिक्षण जो कार्यक्रम शुरू हुआ था उस प्रशिक्षण कार्यक्रम पर के ऊपर एक किताब लिखी गई थी, एक टेक्स्ट बुक लिखी गई थी। उस टेक्स्ट बुक का नाम क्या है दोस्तों, जल्दी से बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एडी डिक्सन के द्वारा जो है सबसे पहले पंजाब के अंदर एक लाइब्रेरी ट्रेनिंग, लाइब्रेरी ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू हुआ था। तो उस प्रोग्राम को किस किताब के माध्यम से शुरू किया गया था? तो ध्यान रखना वो किताब है, वो ध्यान रखना वो किताब क्या है, पंजाब लाइब्रेरी प्राइमरी। तो पंजाब लाइब्रेरी प्राइमर जो है ये फर्स्ट टेक्स्ट बुक है, ध्यान रखना। क्या दोस्तों, ये पहली टेक्स्ट बुक है, पहली टेक्स्ट बुक है ऑन Library Science, ध्यान रखना ऑन Library Science. तो इस किताब को लिखा गया था एडी डिक्सन के द्वारा जब वो अमेरिका से पहली बार आए थे। कहाँ पर आए थे? पंजाब यूनिवर्सिटी में। तो उन्होंने सभी लाइब्रेरियंस को बुलाकर Library Science में ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। आगे, भारत में पुस्तकालय विज्ञान पर प्रकाशित पहली अंग्रेजी जर्नल, पहला अंग्रेजी जर्नल कौन सा है? Which was the first English journal on library science published in India. ठीक है ना भाई। सर आप ऐप की, आ, सर आपकी क्लास की पीडीएफ आज कहीं मिलती है तो बताइए जी। इस क्लास की जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी आपको। जल्दी से एक बार इस क्लास को जो है जल्दी से लाइक कर दीजिए आप सभी लोग, ठीक है ना, बिल्कुल। जल्दी से बताइए आप, पुस्तकालय विज्ञान पर पहली अंग्रेजी जर्नल, जर्नल का मतलब होता है पत्रिका, पहली पत्रिका का नाम क्या है दोस्तों? पहली पत्रिका का नाम है लाइब्रेरी मिसलेनी। क्या नाम है दोस्तों? लाइब्रेरी मिसलेनी जो है पहली पत्रिका है। इस पत्रिका ये कब आई थी दोस्तों? 1912 में। ये पत्रिका कब आई थी दोस्तों? 1912 में इसको पब्लिश किया गया था। ठीक है दोस्तों, 1912 में इसको पब्लिश किया गया था दोस्तों। आगे देखिए, Who was the first editor of Library Miscellany, a quarterly journal published for, from Baroda, Baroda state? Baroda राज्य से प्रकाशित त्रैमासिक पत्रिका लाइब्रेरी मिसलेनी। तो लाइब्रेरी मिसलेनी के पहले संपादक कौन थे? जल्दी से बताएं आप सभी लोग। नहीं नहीं, लाइब्रेरी मिसलेनी बड़ौदा राज्य में हुई थी। रंजन कुमार जी गलती को रोकिए, रंजन कुमार जी गलती को रोकिए दोस्तों।
सदानंद जी भारती सर मुझे आप भूल गए हैं जी। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखना है लाइब्रेरी मिसलेनी के जो पहले एडिटर कौन थे? तो पहले एडिटर कौन थे दोस्तों? पहले एडिटर थे जे एस कोडालकर। कौन थे दोस्तों? जे एस कोडालकर थे। कौन थे दोस्तों? जे एस कोडालकर थे। तो पहले लाइब्रेरी मिसलेनी के जो पहले एडिटर कौन थे दोस्तों? जे एस कोडालकर थे। Yes, first mobile library was operated in, प्रथम चल पुस्तकालय, चल पुस्तकालय जो है संचालित कहां पर हुआ था? ध्यान रखना। पहली बार जो है मोबाइल लाइब्रेरी की शुरुआत कहां पर हुई थी? जल्दी से आंसर दीजिए आप सभी लोग। पहली बार सर, मैंने पहली बार आपकी क्लास में जालोर के भीनमाल से ज्वाइन हुआ हूँ। आपके यूट्यूब की क्लास में काफ़ी देखिए अच्छा पढ़ाते हो, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए LIBRARY SCIENCE के अंदर LIBRARY SCIENCE को समझने के लिए दो चीज़ें ध्यान रखना है। ये जो LIBRARY SCIENCE का जो सब्जेक्ट है ये क्या है दोस्तों? एक LIBRARY SCIENCE एक सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट को दो चीज़ें पता चल जाएगी। सबसे पहले अगर स्टूडेंट को पहले कैसे पढ़ा जाए, ठीक है ना, कैसे पढ़ा जाए बस, ठीक है ना। जिस स्टूडेंट को ये पता चल जाएगा कि भाई LIBRARY SCIENCE विषय को कैसे पढ़ा जाए, वो 100% जो है जल्द लाइब्रेरी, LIBRARY SCIENCE में सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों। क्योंकि 90% स्टूडेंट्स को ये नहीं पता चलता है कि, कि LIBRARY SCIENCE को पढ़ा कैसे जाए, शुरुआत कहाँ से करें। तो इसलिए मैंने आपको कहा था 6 रजिस्टर लाइए, 6 नोट्स बनाइए दोस्तों। तो मोबाइल लाइब्रेरी जो है पहली बार कौन से राज्य में शुरू की गई थी? मद्रास प्रोविंस में शुरू की गई थी दोस्तों। तो सबसे पहले मैं एक मिनट बीच में लूंगा आपका। मैं बताना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरी इस किताब को बहुत ज़्यादा पसंद किया था। ये मेरी क्या है दोस्तों, वॉल्यूम 1 किताब है। क्या है दोस्तों? वॉल्यूम 1 किताब है। इस किताब के अंदर ध्यान रखना है previous year paper, solve question paper दिए हुए आंसर के साथ। इस किताब की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें क्वेश्चन हिंदी और अंग्रेजी दोनों में है, ध्यान रखना। इस किताब की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें क्वेश्चन और ऑप्शन हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर है। इसे कश्मीर से लगाकर कन्याकुमारी तक बच्चा कोई भी पढ़ सकता है। इसमें 10 पुराने पेपर हैं। ये मेरा पहला वॉल्यूम था और आप लोगों ने इस किताब को बहुत ज़्यादा मुझे प्रेम और स्नेह दिया था, इसलिए जल्द हम इस किताब को लेकर आएंगे दोस्तों। सर गुरुजी मुझे किताब कैसे अवेलेबल होगी? किताब को लेने के लिए इस दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करना होगा। इस व्हाट्सएप पर आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों। और जल्द हमारा जो सेकंड वॉल्यूम आ रहा है, और सेकंड वॉल्यूम हम कोशिश कर रहे हैं कि इस बार 13 पुराने पेपर डाल रहे हैं। कितने पेपर है दोस्तों? 13 जो है पुराने पेपर डाल रहे हैं। और इस किताब की खासियत यह है कि एक तो इसमें 13 पुराने पेपर होंगे, ठीक है ना, थर्टीन ओल्ड पेपर्स होंगे, तेरह पुराने पेपर होंगे दोस्तों। और इस किताब क्या होगी दोस्तों, ये बायलिंगुअल होगी। क्या होगी दोस्तों, बायलिंगुअल होगी। और सबसे बड़ी बात, जीरो एरर, किसी भी सवाल में कोई गलती नहीं होगी, मतलब किसी प्रकार का आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कि आपके हिसाब से कि ए होना चाहिए कि बी गलत लिख दिया। गलती हम कोशिश कर रहे हैं कि हमने वॉल्यूम वन में भी एक भी गलती नहीं रखी है, हर क्वेश्चन का हमने ऑथेंटिक आंसर दिया है और जो क्वेश्चन डाउट थे उन डाउट क्वेश्चन का भी हमने लास्ट में सॉल्यूशन दिया था, ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं हो। इस किताब के अंदर तेरह पेपर होंगे। इस किताब के अंदर दिल्ली का भी पेपर होगा, सुनिए इधर, इस किताब के अंदर दिल्ली का पेपर होगा, केवीएस का पेपर होगा, एनवीएस का होगा, पटना हाईकोर्ट का होगा, एटोनॉमिक एनर्जी एजुकेशन का होगा, उत्तराखंड का होगा, इसरा इसरो का होगा, केरला का होगा, एम्स जोधपुर का पेपर होगा और जो क्या कह सकते हैं कि एमपी जबलपुर का भी पेपर होगा दोस्तों। तो ये किताब जो है आपको 22 जनवरी 22 जनवरी 2024 को इस किताब का लॉन्च किया जाएगा और 26 जनवरी से इस किताब को मार्केट में मिल जाएगी दोस्तों। ठीक है ना दोस्तों, ये किताब 26 जनवरी से आपको मार्केट में मिल जाएंगी, जिसके बारे में हम टेलीग्राम के अंदर बता देंगे। आप सभी लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम के अंदर आपको पता चल जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। जो bihar librarian की तैयारी करना चाहते हैं उन सभी से मैं यही कहना चाहता हूं कि अब अगर आपने देखा है librarian बनने का सपना, तो मैं देखो बहुत सारे विद्यार्थी के माइंड में एक नेगेटिव सोच ये है कि सर वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। तो मैं आज इस क्लास में स्पष्ट करना चाहता हूं कि अगर आपका मन कहता है, अगर आपको भरोसा है, तो आप ध्यान रखना Library Science की तैयारी कीजिए। क्योंकि भाई आप लोगों ने Library Science में बीएलएस क्यों किया था, डिप्लोमा क्यों किया था, आप सबको पता है कि जब आपने Library Science के अंदर डिप्लोमा या बीएलएस किया है या बीलिप या डीलिप किया है, तो क्यों किया था आप लोगों ने? Librarian बनने के लिए किया था दोस्तों। सीधी सी बात है, आपने जब librarian बनने के लिए डिग्री, डिग्री और डिप्लोमा लिया है या किया है आपने, तो आप librarian बनने के लिए तो लाइब्रेरी की वैकेंसी आती रहती है दोस्तों। अब आप कह रहे हैं कि एक लड़के ने कल मुझे किया था कि सर आप गारंटी लेते हो कि बिहार में वैकेंसी आएगी। मैंने कहा सर गारंटी मेरी खुद की नहीं है, कल किसने देखा, समय का कोई भरोसा थोड़ी है। हाँ हम प्रयास कर रहे हैं। मैंने कहा बिहार में नहीं आएगी तो राजस्थान में भी तो आ रही है, ई एम आर एस वापस वैकेंसी आ रही है, डी एस एस बी की आएगी। अगर जैसे आप ही की तरह, जैसे मैं 2016 में एक सवाल की वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ और मैं छोड़ देता तैयारी कि नहीं मेरा तो सिलेक्शन होगा ही नहीं, तो आज यहाँ पर थोड़ी होता। तो 17 में मैंने केवीएस का दिया, 18 में केवीएस का रिटर्न भी दिया, तो बहुत बड़ा संघर्ष किया। फिर आप सोचिए कि रा-, राजस्थान में 2018 में वैकेंसी आई और 2.5 साल बाद पेपर हुआ, तो देख लीजिए एक सब्जेक्ट को 2.5 साल पढ़ना ये कितना बड़ा मेरे लिए चैलेंजिंग रहा, मेरे लिए कितना संघर्षपूर्ण रहा है, उसकी आप शायद कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। ढाई साल एक ही सब्जेक्ट की तैयारी करना, वैकेंसी आई मई 2018, एग्जाम हुआ ढाई साल बाद और मेरिट गई 80 परसेंट, उसके बावजूद भी 85 परसेंट लाकर सिलेक्शन लेना, तो आप सोचिए कि वो मेरा संघर्ष कितना बड़ा रहा होगा दोस्तों। तो आप अभी से अगर निराशा, अगर आप अभी से निराश हो जाएंगे या फिर आप लोग क्या होपलेस हो जाएंगे, तो सर मुझे लगता है कि आपको दूसरे कंपटीशन की तैयारी करना शुरू कर देनी चाहिए। आपका मन क्या कहता है, आप अपने अंतरात्मा आपकी क्या कहती है, अगर आपकी अंतरात्मा जवाब देती है या आपका मन कहता है कि मैं Library Science का कंपटीशन निकाल सकता हूं, तो आप Library Science की तैयारी कीजिए, नहीं तो दूसरे जनरल कंपटीशन की तैयारी कर सकती हैं, क्योंकि उम्मीद पर तो पूरी दुनिया ही टिकी है दोस्तों, ठीक है ना। भाई पूरी दुनिया जो है एक उम्मीद पर टिकी हुई है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। सुजीत कुमार जी कह रहे हैं फीस बहुत ज़्यादा है, तो ध्यान रखना है कि ये फीस बहुत ज़्यादा कम है दोस्तों, ठीक है ना। भारत का सबसे कम फीस है, ध्यान रखना, भारत की सबसे कम फीस है, ये ध्यान रखना, ठीक है ना, सबसे कम फीस है। अब देखिए फीस कम कैसे है, क्योंकि हम इसके अंदर ध्यान रखना आपको जनरल पेपर भी देंगे, क्या देंगे दोस्तों, जनरल पेपर भी देंगे, दूसरा आपको सेकंड पेपर Library Science भी देंगे आपको, और तीसरा आपको टेस्ट पेपर भी देते हैं, ठीक है ना, टेस्ट सीरीज भी आपको फ्री है, और चौथा इसके अंदर हम ओल्ड पेपर भी देते हैं। क्या देते हैं दोस्तों, ओल्ड पेपर भी देते हैं आपको, जनरल पेपर भी देंगे, Library Science भी देंगे, टेस्ट सीरीज भी देंगे, ओल्ड पेपर भी देंगे। और हमने पुराना कोर्स, पुराना भी कोर्स पढ़ा है और इस बार हमने न्यू अपडेटेड कोर्स शुरू किया है। न्यू अपडेटेड कोर्स की सबसे बड़ी बात क्या है कि जैसे हर एक टॉपिक का वीडियो है, वीडियो के नीचे क्या है दोस्तों, पीडीएफ है, और पीडीएफ के नीचे हर एक पीडीएफ के नीचे टेस्ट दिया हुआ है, और टेस्ट के बाद हर एक टॉपिक का लाइव एमसीक्यू शुरू करेंगे। लाइव एमसीक्यू जो है वीडियो, लाइव एमसीक्यू वीडियो बहुत जल्द बहाली आने के बाद शुरू कर देंगे दोस्तों। तो मैं ये कह रहा हूं कि जिस, पहले सुनिए मेरी बात कि आप यूट्यूब पर पढ़ रहे हैं दोस्तों, तो यूट्यूब पर अगर आप पढ़ रहे हैं तो जो टॉपिक मैंने पढ़ाया अन्य टीचर से भी पढ़ के देखिए। अन्य टीचर से पढ़ने के बाद आप एनालिसिस कीजिए कि भाई मुझे कौन सी टीचर की भाषा समझ में आती है दोस्तों। जब जिस टीचर की भाषा आपको समझ में आती है उसके ऐप के अंदर जाके देखिए कि ऐप के अंदर कंटेंट व्यवस्थित है या नहीं है, कि जो वो बातें कर रहे हैं, जो वादे कर रहे हैं, वो वीडियो पीडीएफ टेस्ट है या नहीं है दोस्तों। तो आप ऐप के अंदर जाके उसका फ्री कंटेंट देखिए, आपको पता चल जाएगा दोस्तों कि जिस टीचर की आपको भाषा अच्छी लगती है वहाँ से आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। अगर आपको बनना है librarian, अगर आपने librarian बनने का सपना देखा है तो बिल्कुल प्लीज़ जो है आप लोग जो अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए दोस्तों। सर कितने मार्क्स में से नंबर आए थे आपके? मेरे नंबर आए थे 300 में से, ठीक है ना, 300 में से नंबर आया था। 300 का पेपर था 2018 वाली वैकेंसी का। सर आपने बताया था कि दिव्यांग छात्रों को फीस चुकाने में दिक्कत होता है, नौकरी लगने के बाद जमा कर। पप्पू कुमार जी, अगर आप दिव्यांग हो तो आप एक बार मेरे से बात कीजिए, मैं आपसे बात करूंगा। पप्पू कुमार जी, मेरे दिए गए नंबर पे आप बात कीजिएगा, ये नंबर है मेरे, मैं आपसे बात कर लूँगा। आप दिव्यांग हैं तो मैं आपकी कुछ ना कुछ हेल्प करता हूँ दोस्तों। इस नंबर पे आप कभी भी कॉल कर दीजिए। और जो भी विद्यार्थी पढ़ना चाहता है तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए और आपने librarian बनने का सपना देखा है तो बिल्कुल जो है आप बिल्कुल मेहनत शुरू कर दीजिए दोस्तों। गुड इवनिंग सर, आप एमपीपीएससी लाइब्रेरी क्लास कब लेंगे? 28 जनवरी को है। देखिए देखिए कोशिश करते हैं एमपीपीएस librarian का बहुत जल्द शुरू करेंगे आप लोगों के लिए। दीपक गुप्ता जी की फीस कम कीजिए। सर फीस बहुत कम है ऑलरेडी, बहुत ऑलरेडी कम है। मैं जो है सर, मैं आपको ये नहीं कह सकता हूँ कि जो न-, जैसे मैं हमेशा मैं आपको ऐसा नहीं कह सकता हूँ कि सात पहले देखिए दोस्तों, मैं आपको कभी भी ऐसा नहीं कहूँगा कि भाई जो है ये दस हज़ार रुपये है, दस हज़ार रुपये लगाकर इसको मैं काट देता हूँ और मैं लगा देता हूँ अस्सी परसेंट डिस्काउंट, ठीक है ना, और फिर मैं वहाँ पर दो हज़ार लिख देता हूँ। मेरे से ऐसा नहीं झूठ बोला जाता दोस्तों, ठीक है ना। जैसे नया साल आता है और नया साल में ऑफर दे देता हूँ, पहले मैं ऊपर दस हज़ार लिख देता हूँ, दस हज़ार काट के फिर मैं लिखता हूँ अस्सी परसेंट डिस्काउंट, और अस्सी परसेंट डिस्काउंट कितना होता है? दो हज़ार रुपये होता है। ये मेरे से नहीं होता sir, sorry, I am very sorry to say, ये मेरे से ऑफर ऑफर का वाला सिस्टम मेरे से नहीं होता। ये फीस आज भी यही रहेगी, छः महीने बाद भी यही रहेगी, एक साल बाद भी यही रहेगी, ये ध्यान रखना। ये ऑफर ऑफर वाला सिस्टम मेरे से नहीं होता है दोस्तों, आप समझिए। मैं भी लोगों की तरह अगर मान लो वहाँ पर दस हज़ार लिख देता हूँ कि फीस दस हज़ार कर देता हूँ वहाँ पर, पहले उसके ऊपर ऐसा कर देता हूँ और वहाँ पर जैसे ही नया साल आता है अस्सी परसेंट डिस्काउंट कर देता हूँ, तो दस हज़ार का अस्सी परसेंट कितना होता है? एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे ही होता है, ठीक है ना। ये, ये फ्रॉड मेरे से नहीं होता है दोस्तों, ठीक है ना, प्लीज़, ठीक है दोस्तों, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। आप इसी तरीके से पढ़ते रहिए, अच्छे से नोट्स बनाइए, क्योंकि आपके जो आपके अपने हाथों से बनाए गए जो नोट्स हैं वही आपके रियल में दोस्त होंगे, ध्यान रखना एग्जाम से पहले। किसी महान व्यक्ति ने कहा है कि books are our best friend, किताबें हमारी अच्छी दोस्त होती हैं। तो मैं उसी महान व्यक्ति का जो ये सेंटेंस है उसके आगे ऐड करता हूँ आपके हाथों से बनाया गया जो नोट्स हैं वो ही ध्यान रखना आपके अच्छे दोस्त साबित होंगे एग्जाम से पहले, ध्यान रखना, ठीक है ना। न्यू अपलोडेड का ओल्ड बैच में डाल दीजिए सर, बिल्कुल जल्द डाल देंगे आपको, टेंशन मत लीजिए, ठीक है दोस्तों। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का।
क्लास के अंदर किया था, क्योंकि ये क्वेश्चन आपकी बुक का है बेटा।